ये ऐसी शादी थी जिसमें दूल्हा दुल्हन के अलावा बाराती के तौर पर सिर्फ और सिर्फ पुलिस वाले थे, स्नाइपर्स बिल्डिंग्स पर तैनात थे। मैंने सुना कि लॉरेंस बिश्नोई आपको बहन मानता है, पढ़ी लिखी है, ब्रेन माना जाता है आपको उस गैंग का।
संदीप कहीं फरार ना हो जाए फिर से, मैं उनको फरार ना करवा लूँ।
शादी के लिए आपने संदीप को ही क्यों चुना?
संदीप से मुलाकात एक केस के दौरान हुई थी। उनकी सोच है और मेरी सोच है, वो बिल्कुल मैच करती है।
क्या सिचुएशन थी संदीप के साथ, कैसे शुरुआत हुई उसकी, क्राइम में कैसे एंट्री हुई?
संदीप उसका गांव है कारोर, वहाँ पे कुछ दबंग लोग रहे हैं।
हम्म। क्या संदीप ने किस तरह से उसका उसका बदला लिया?
मेरा इंटरेस्ट हमेशा शेयर मार्केट में रहा है और स्टडी करने में।
उसके बाद क्या हुआ जब पुलिस से इंसाफ नहीं मिला?
आनंदपाल सिंह से प्रॉपर्टी रिलेटेड ही मैं मिली थी।
पहली बार आपको पुलिस ने कब अरेस्ट किया, कब जेल गई?
एलिगेशन था वेपन और लीकर,
आनंदपाल का जो इनकाउंटर था वो, हाँ,
वो फर्जी था। स्मृति ईरानी का वो एक एक इंसिडेंट हुआ था ट्रायल रूम में, कैमरा वगैरह ऐसा कुछ ये था।
हम्म। अच्छा, एक सिंडिकेट बना हुआ है, अनुराधा चौधरी, संदीप उर्फ काला जठेड़ी, लॉरेंस बिश्नोई, गोल्डी बरार, ये सभी एक साथ हैं।
मैं आनंदपाल सिंह की प्रेमिका थी,
सिद्धू मूसावाला के मर्डर में आपका नाम आया था, आपसे पूछताछ हुई थी, आप ही का नाम क्यों चलता है? इतनी बड़ी आबादी है, अनुराधा चौधरी Lady Don का ही नाम क्यों चलता है? कुछ तो रहा हो, दुश्मनी थी।
बिल्कुल था। हाँ, लेकिन ये बात भी मैंने कही है कि अगर वो वार करेगा तो अपना बचाव तो मैं हर हालत में करूँगी। वो मैंने हमेशा कहा है कि चूड़ियाँ तो अभी भी नहीं पहनी है। इंसान हूँ तो मानव धर्म ये है कि मैं अपनी रक्षा स्वयं करूँ। देखिए अरविंद भाई, जब आनी है ना मौत तो आनी है। बचाव तो बिल्कुल करूँगी, क्यों नहीं करूँगी, मेरे हस्बैंड हैं।
पॉलिटिक्स में आना आसान है, तो क्या आप पॉलिटिक्स में आने की सोच रही हैं? नमस्कार, मैं हूं अरविंद ओझा और आप देख रहे हैं Aaj Tak Radio पॉडकास्ट। हाल फिलहाल में दो ऐसी शादियां हैं जो सुर्खियों में रहीं। पहली जो अंबानी फैमिली की थी, दूसरी दिल्ली में एक कुख्यात गैंगस्टर संदीप उर्फ काला जठेड़ी और लेडी डॉन अनुराधा की। आज वही लेडी डॉन अनुराधा हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे। अनुराधा जी, सबसे पहले तो शादी की बहुत बहुत बधाई।
Thank you, thank you so much.
और शादी के बाद की ज़िंदगी कैसी चल रही है आपकी?
नॉर्मल है लाइफ तो, आ, लेकिन अभी कुछ टाइम पहले मेरी मदर इन लॉ एक्सपायर हो गई है, तो उस वजह से थोड़ा सा ये कह सकते हैं कि घर में गम का माहौल है। बाकी चीज़ें नॉर्मल हैं, जैसे और लोग करते हैं, बस वही चीज़ें मेरी लाइफ में हैं। थोड़ा स्ट्रगल एक्स्ट्रा है क्योंकि मेरे भी कुछ केसेस हैं, संदीप की कुछ केसेस हैं, उनकी सिक्योरिटी है, मेरी सिक्योरिटी है, फैमिली की सिक्योरिटी है, तो ये कुछ इश्यूज़ एक्स्ट्रा हैं। अदरवाइज़ बाकी की जो लाइफ है वो रूटीन में है।
अभी जो आपको पता है आपकी शादी, हालांकि मैं बताऊं कि ये शादी में मैं भी, मुझे भी इनविटेशन था और जी, और ये शादी बहुत सुर्खियों में रही।
जी, आप भी आए थे।
आपको पता है कि सोशल मीडिया पर लोगों ने काफ़ी देखा इस शादी को।
हाँ, मुझे पता लगा और आपने बताया था कि काफ़ी देखा गया है।
अच्छा, आपको बताऊं कि सोशल मीडिया पर इस शादी को काफ़ी देखा और ये ऐसी शादी थी जिसमें दूल्हा दुल्हन के अलावा बाराती के तौर पर सिर्फ और सिर्फ पुलिस वाले थे, स्नाइपर्स बिल्डिंग्स पर तैनात थे। वो एक शादी का अनुभव कैसा रहा आपका?
आ, अच्छा रहा, काफ़ी अच्छा रहा। काफ़ी अच्छा इसलिए क्योंकि मैं चाहती थी, वैसे तो हम शादी कर चुके थे, लेकिन मैं और संदीप ये चाहते थे कि हम सोसाइटी में और संदीप की मदर के सामने हम शादी करें। तो फैमिली, मेरे हस्बैंड और ठीक है मीडिया भी और पुलिस भी, ये लोग भी, लेकिन वो भी उस टाइम में जहाँ तक मुझे पता है वो सारे के सारे विशेष के साथ में मौजूद थे, ना कि मतलब हम पे एलिगेशन या इस तरीके की चीज़ें। तो पहली बार ऐसा था कि मैं अपनी फैमिली के साथ थी और मीडिया भी था और पुलिस डिपार्टमेंट भी था, लेकिन विशेष थी, ना कि कुछ एलिगेशन, डर या फिर कुछ और चीज़ें, टॉर्चर या मेंटली हैरेसमेंट या इस तरीके का कुछ नहीं था। तो मेरे लिए काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था।
चारों तरफ पुलिस वाले, इतनी सिक्योरिटी क्यों थी? क्या थ्रेट था इस शादी को भी? क्या अटैक दूसरे गैंग के लोग कर सकते थे? कैसा आप लोग को, आपको इनपुट था या संदीप की जान को खतरा था, आपकी जान को खतरा था, दूल्हा दुल्हन की जान को खतरा था?
पुलिस डिपार्टमेंट ने बताया था कि थ्रेट है और सबसे बड़ा डर या ख़तरा कह सकते हो तो डिपार्टमेंट को ये था कि संदीप कहीं फ़रार ना हो जाए फिर से, मैं उनको फ़रार ना करवा लूँ। उनकी मेंटलिटी ये थी, क्योंकि जैसे ही एप्लीकेशन अलाउ की थी जज साहब ने, तो कुछ ऑफिसर्स ने ये कहा कि देख लेना ये भागेगा। तो मुझे पता था कि उनके अंदर ये चीज़ डर या जो भी कह सकते हो, तो उनकी जो सोच थी वो ये थी। तो हमारी सिक्योरिटी से ज़्यादा उन्होंने अपनी सिक्योरिटी की है कि कहीं ये फ़रार ना हो जाए और फिर हमारी नौकरी या फिर हम पे एलिगेशन या इस तरीके की चीज़ ना आ जाए। तो हमारे दिमाग में ये चीज़ थी नहीं, इसलिए हम लोग बहुत कूल थे। तो हमें तो कोई मतलब मेंटली फ्लैक्चुएशन या किसी तरीके की कोई चीज़ नहीं थी। ना हमने डिपार्टमेंट को ये कहा कि हमें सिक्योरिटी दो। इनफैक्ट मैं ये चाहती थी कि दस पंद्रह लोग हो, ज़्यादा मतलब नहीं चाहिए, बस ख़ास तौर से मुझे मेरी फैमिली, मेरे इन-लॉज चाहिए थे, तो वो मौजूद थे। बाकी कोई आए या ना आए मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। हाँ, अच्छा लगा कि लोगों ने, सब लोगों ने, मतलब वो उसमें डिपार्टमेंट भी शामिल है, पुलिस डिपार्टमेंट, उन लोगों ने भी आशीर्वाद दिया या फिर विशेष दी, ये नहीं कि भाई तुमने ये कर दिया, तुम ये करने वाले हो, इस तरीके की कोई चीज़ नहीं थी। तो अच्छा था।
आपका खुद का एक आप, आपको लेडी डॉन कहते हैं लोग अनुराधा, और आपका खुद की क्रिमिनल हिस्ट्री रही, तो शादी के लिए अगर आप एक न्यू लाइफ शुरू करने वाली थी, शादी के लिए आपने संदीप को ही क्यों चुना? आ, उसके अलावा कोई किसी को और चुन सकती थी? इसके पीछे किस तरह से आपकी संदीप से मुलाकात हुई, किस तरह से ये जोड़ी बनी?
संदीप से मुलाकात एक केस के दौरान हुई थी और फिर उसके बाद में जो उनकी सोच है और मेरी सोच है वो बिल्कुल मैच करती है या हम लोग कंपेटेबल हैं, तो इस वजह से हम लोगों ने डिसाइड किया कि हम शादी करते हैं। और बहुत से रिश्ते होते हैं आदमी की लाइफ में, चाहे वो गैंगस्टर हो चाहे कोई भी हो, लेकिन जो रिलेशन हस्बैंड वाइफ का होता है वो एक डिफरेंट होता है। हस्बैंड अपनी वाइफ से कुछ भी कह सकता है और वाइफ भी अपने हस्बैंड से कुछ भी कह सकती है, दोनों एक दूसरे को समझते हैं। जो कंपेटेबिलिटी हस्बैंड वाइफ में होती है वो और रिलेशन में नहीं होती है। तो हम लोगों ने शादी करने का डिसीज़न लिया। इसके अलावा बाद की लाइफ हम लोग पीसफुली जीना चाहते थे। ये मतलब इतने सारे एलिगेशंस, केस, पुलिस और इन सब चीज़ों से दूर। संदीप भी ये चाहते थे और मैं भी। तो अकेला इंसान तो रह नहीं सकता है ना। अगर वो इंसान अकेला रह सकता तो फिर जंगल में रहता, सोसाइटी में क्यों रहता। तो हम दोनों एज ए कपल दूर कहीं रहें तो फिर दिक्कत क्या थी। जो केस हुए हैं उन सबको शॉर्ट आउट होने के बाद में तो हमें लगा कि ठीक है, हम अच्छी लाइफ स्पेंड कर सकते हैं एक दूसरे के साथ। तो हमने एक दूसरे को सेलेक्ट किया। और संदीप के अलावा कोई और भी हो सकता था तो मैं ये कहती हूँ नहीं हो सकता था। इसलिए नहीं हो सकता था, जो सिचुएशन, जो चीज़ें हैं वो संदीप ने समझी मेरी, मेरे हालात, और जो संदीप के हालात और सिचुएशन मैंने समझी वो कोई और नहीं समझ सकता था। तो जो पेन मुझे है वो किसी और को कैसे पता, क्योंकि दर्द तो मुझे हो रहा है, लगी मुझे है, सेम वही चोट उनको भी थी। तो इस वजह से आ, हम मुझे नहीं लगता कि संदीप के अलावा कोई और हो सकता था।
क्या हालात आपके थे और क्या पेन है?
पेन देखिए, सोसाइटी में आप कह सकते हैं जहाँ से मैंने जो नॉर्मल लाइफ थी वो छोड़ी थी या छुड़वाई गई थी, तो उसके पीछे सोसाइटी भी थी, पुलिस डिपार्टमेंट भी रहा है। हालांकि कुछ ऑफिसर्स मना कर सकते हैं लेकिन कर नहीं पाएंगे, क्योंकि उस ड्यूरेशन में भी जो मैंने एफआईआर वगैरह की है करीब चौदह पंद्रह साल पहले, तो तेरह चौदह साल पहले, तो वो ऑनलाइन पोर्टल पे रही, रही है, उसको कोई इरेज नहीं कर सकता है। तो वो जो है कंप्लेंट्स मेरी हैं और रही हैं, डिपार्टमेंट को भी पता है। तो उस टाइम में अगर डिपार्टमेंट मेरी सिर्फ ये सिचुएशन समझता कि एक पढ़ी लिखी लेडी आई है तो कोई तो पीछे रीज़न होगा, इंक्वायरी तो एटलीस्ट होनी चाहिए। तो उन्होंने जो नेग्लिजेंसी दिखाई जिसका कि नतीजा मैं हूँ, तो वो जो पेन था वो संदीप को समझ में आया और संदीप के साथ में भी सेम यही सिचुएशन रही है।
क्या सिचुएशन थी संदीप के साथ, कैसे शुरुआत हुई उसकी, क्राइम में कैसे एंट्री हुई?
संदीप क्राइम में कोई आता नहीं है जहाँ तक मुझे पता है। मैं अपना एक्सपीरियंस या संदीप का एक्सपीरियंस बता सकती हूँ। सिचुएशन या कोई ना कोई लेके आता है। एटलीस्ट मैं और संदीप तो उनमें से नहीं है जिनको हवाबाजी का या ये शोबाजी का इसका शौक़ हो। हम पीसफुल लाइफ इंटरेस्टेड रहे हैं हमेशा। तो उनकी सिचुएशन ये थी कि उनका एक साथी है अनिल छिप्पी, आपने सुना होगा न्यूज़पेपर वगैरह में।
हम्म। हम्म।
तो उसका गांव है कारोर, वहाँ पे कुछ दबंग लोग रहे हैं जिन्होंने पूरे गांव को दबा के और जो परेशान करके रखा था, मतलब हद थी।
हम्म।
पुलिस डिपार्टमेंट भी मतलब उनके अंडर प्रेशर था, ये कह सकते हैं आप।
हम्म।
हो सकता है ओपनली ना माने पुलिस डिपार्टमेंट, लेकिन बाकी वो मानते हैं।
हम्म।
तो उन्होंने इतना परेशान कर रखा था गांव वालों को और अनिल छिपी की फैमिली को भी। उनकी फैमिली में भी कुछ मर्डर किए उन्होंने, उनके फादर को। तो एक किसी एलिगेशन में संदीप जेल में गए थे। अनिल छिप्पी उनको वहाँ मिला, फिर उसने उन संदीप को वो पूरी स्टोरी बताई। एक बार नहीं, कम से कम जब भी वो बैठता था, कम से कम उसने हंड्रेड टाइम्स बताई होगी कि मेरे साथ ऐसा हुआ, मेरी फैमिली के साथ ऐसा हुआ और हम पुलिस वालों के पास में गए, कंप्लेन नहीं लिखी गई, एफआईआर दर्ज नहीं हुई, सिर्फ हमारे साथ नहीं हुआ और लोगों के साथ में भी हुआ है। तो वो चीज़ें मतलब इतनी बार दोहराई गई। तो संदीप को ये फील हुआ कि चलो अगर कोई हेल्प सपोर्ट नहीं कर रहा है, मैं कोशिश करके देखता हूँ। तो उनको ये चीज़ अच्छी नहीं लगी, तो उन्होंने उसको सपोर्ट किया था।
तो सोनीपत में फिर कहीं मर्डर हुआ था कारोर में, काफ़ी मतलब उसमें कितने मर्डर हुए थे?
कारोर।
काफ़ी ज़्यादातर लोग बताते हैं कि गांव की लड़कियों को इनको उठा कर ले जाते थे, दबंग टाइप के थे क्या?
हाँ, मैंने ये सुना है, ये भी किसी पुलिस डिपार्टमेंट के बंदे से ही सुना है मैंने। उन्होंने मुझे बताया था कि वहाँ पे ऐसा होता था कि शादी कहीं किसी भी घर में हो, लेकिन वो लोग जाके उस लेडी को जो दुल्हन होती थी उसको वो अपने घर लेके आते थे, कोई रोक नहीं सकता था उनको। तो मतलब इस तरीके की चीज़ें भी हुई हैं। कोई लड़की निकल रही है तो उसको बदतमीज़ी करना, मिसबिहेव करना, और किसी की मजाल नहीं होती थी कि वो रोक दे। इसके अलावा ज़मीनों पे कब्जा करना, ज़बरदस्ती लिखवाना, तो ये सारी चीज़ें थी। तो उन्होंने की, डिपार्टमेंट किस वजह से मजबूर था ये मुझे नहीं पता।
तो क्या किया फिर संदीप ने, मतलब क्या आरोप क्या लगा है, क्या संदीप ने किस तरह से उसका उसका बदला लिया?
अ, बदला नहीं कह सकते आप। अ, उन्होंने कुछ लोगों के साथ मिल के उसको मना किया, धमकाया कि भाई तुम ऐसा नहीं कर सकते और गलत चीज़ है ये, तो अगर तुम इस तरीके की हरकत करते हो तो गलत बात है। ठीक है, यहाँ पे पुलिस डिपार्टमेंट नहीं सुन रहा है, कहीं तो सुनेगा, कहीं तो सुनेगा, लेकिन तुम इनको हार्म नहीं करोगे। तो इस तरीके का उन्होंने स्टेप उठाया था जो मेरी जानकारी में है।
आप राजस्थान की रहने वाली हैं, किस तरह के वहाँ राजस्थान में आप क्या कर रही थी, आपकी फैमिली क्या थी, किस तरह से जो आपने बताया कंप्लेन उम्प्लेन, वो एक्चुअल कहानी क्या है?
जी।
आपकी शादी हो गई थी, आप क्या करती थी और किस तरह से फिर ये क्या ऐसी सिचुएशन बनी थी, वो आप पहली बार आप बताइए आप विस्तार से, क्योंकि इस बारे में कोई जानना नहीं चाहता।
पहले मैं एक नॉर्मल जैसे लड़की की ज़िंदगी होती है वो रही है। मेरे फादर रिटायर्ड एरियन है पीडब्ल्यूडी से, और मेरी मम्मी हाउसवाइफ। मेरे जो नाना जी रहे हैं वो मेजर थे। तो नॉर्मल फैमिली से आती हूँ मैं। आप ये नहीं कह सकते कि लोअर मिडिल क्लास या upper middle class, normal average. जो चाहिए था वो मिला हमेशा।
हम्म।
कभी ऐसा नहीं हुआ कि जो चाहिए है वो ना मिला हो, या फिर पापा ने ये कहा हो कि नहीं दो दिन वेट करो या दस दिन वेट करो या अगली बार, नहीं, कभी ऐसा नहीं हुआ। तो हम हमेशा बाउंडेशन में रहे, नॉर्मल लाइफ थी। देन फिर मैंने शादी की। मेरी फ़र्स्ट मैरिज जो मेरे हस्बैंड क्रिश्चियन थे, उनके बारे में मैं इसलिए ज़्यादा नहीं बोलना चाहूँगी क्योंकि मैं उनसे डिवोर्स ले चुकी हूँ और दूसरी शादी कर चुकी हूँ, तो किसी की उसको छेड़ना सही बात नहीं है।
ठीक, ठीक, हम्म,
और मेरे बच्चे के फादर वो आज भी हैं।
ठीक।
तो देन फिर उसके बाद में मैंने शेयर मार्केट में काम शुरू किया था। एमबीए थी मैं और अच्छी खासी गोल्ड मेडलिस्ट। तो आदमी एजुकेशन किस लिए लेता है, या तो जॉब के लिए या बिज़नेस के लिए। तो मैंने बिज़नेस स्टार्ट किया शेयर मार्केट का, और उस ड्यूरेशन में मेरे साथ में कुछ पार्टनर्स थे, जिनमें से मेन कह सकते हैं कि एक बैंकर, बाकी तो उनकी वाइफ, उनका बेटा और उनकी बेटी, उनका बेटा और बेटी और वाइफ तो डमी पार्टनर रहे हैं। तो उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया उन्होंने लोगों से बोरो किया अपने बिहाफ पे, क्योंकि एक फ्रेशर एमबीए चाहे कुछ भी हो, उसकी कुछ खास वैल्यू नहीं होती है फाइनेंशियली, ना मेरे कोई फाइनेंशियली एसेट्स थे।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने पैसा बोरो किया लोगों से अपने बिहाफ पे और मुझे दिया, और मैंने उस पैसे को मार्केट में लगाया और काफ़ी अच्छा रिटर्न लिया हमने।
हम्म।
और मैंने उनको कभी भी हाइड नहीं किया कि मैं क्या कमा रही हूँ क्या नहीं, कभी भी कोई चीज़ ये ज़रूरत नहीं पड़ी मुझे हाइड करने की कि भाई मैं क्या कमा रही हूँ क्या नहीं। तो मैंने हमेशा उनको बताया। उन्होंने जैसे मुझे कहा कि दस रुपये में, मतलब टेन रुपीज़ पर मंथ में हम लोग इंटरेस्ट पे लेके आए हैं, और ठीक है, मैंने कहा कोई इशू नहीं है, हम उसमें पे कर देंगे। फिर मैंने उनको पे भी किया। Then मैंने कहा कि आप दे दीजिए बाकी का पैसा। तो फिर उन्होंने आ, कुछ ये बोला कि नहीं ये थर्टी रुपीज़ पे कुछ ऐसे, तो उन्होंने इस तरीके के इश्यूज़ क्रिएट कर दिए। फिर भी मैंने कहा कि चलो कोई ना, ठीक है। उनके पास में मेरे चेक होते थे साइन किए हुए, वो इसलिए होते थे क्योंकि जब उन्होंने मेरे पे इतना पैसा इन्वेस्ट किया है, एक सिंगल लाइन मुझसे कभी लिखवाई नहीं, तो वो एक खाली चेक पे साइन करवा रहे हैं जिसमें कुछ है ही नहीं, और मेरी वैल्यू तो कुछ थी नहीं ना। तो मैंने कभी उन पे डाउट नहीं किया और ये नहीं समझ में आया। सबसे बड़ी गलती ये रही है मेरी कि मुझे अपने एक साइन की वैल्यू नहीं पता थी जो कि मैंने ब्लैंक चेक पे किए। तो then उन्होंने धीरे धीरे पैसा निकाल लिया। मेरा इंटरेस्ट हमेशा शेयर मार्केट में रहा है और स्टडी करने में या ज़्यादातर उसी में बीतता था, तो मैंने ध्यान नहीं दिया इन सब चीज़ों पे। धीरे धीरे उन्होंने पैसा निकालना शुरू कर दिया। कब निकाला, क्योंकि चेक्स थे उनके पास में, नहीं पता लगा। फिर उन्होंने आ, किसी से बोरो कर लिया, थर्टी लाख कर लिया, और उन्होंने, मैंने पूछा ये थर्टी लाख आपने लिख तो दिया, गया कहाँ? तो उन्होंने कहा ये तो उसका इंटरेस्ट पे कर दिया, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट। मतलब उन्होंने जो गोल गोल जिस तरीके से सर्किल घुमाया जो समझ से बाहर था। फिर उन्होंने चेक वगैरह दिखा के और कुछ लोगों को पीछे करके धमकाना शुरू किया, काफ़ी सारी चीज़ें उन्होंने की। और मेरे पास में एक लैंड थी, मेरी मौसी से ली हुई थी वो लैंड, तो उसके पेपर्स भी उनके पास में थे, क्योंकि शुरू में मैं उनसे जब मिली थी, वो बैंकर थे एक लोन के सिलसिले में। Then फिर उनसे मुझे पता चला था कि आ, पेट्रोल पंप वो अलॉट करवा सकते हैं। Then फिर ची, चीज़ें स्टार्ट हुई कि शेयर मार्केट और ये सब मैंने उनको बताया, तो ठीक है हम वहाँ तक पहुँचे। और फिर जैसे जैसे टाइम बीतता गया उन्होंने पैसे निकालना शुरू किया और पता भी नहीं लगने दिया, क्योंकि जो अकाउंट था वो एक तो उनके बैंक में था, एक दूसरे बैंक में था। तो उनकी वाइफ का जाना और फिर निकालना करना या किसी दूसरे को पियोन को भेज के करना, तो पता नहीं लगा। मैं मार्केट में बिज़ी रहती थी, रात को भी फॉरेन मार्केट्स ओपन होते हैं उनको वॉच करना, तो पूरा टाइम मैं हमेशा बिज़ी रहती थी। हफ्ते में मुझे सिर्फ एक ही दिन मिलता था, सैटरडे। तो वो थोड़ा बहुत घूमने के लिए मेरे बेटे के साथ या मेरी बहन के साथ चला जाता था। तो जब मुझे पता लगना शुरू हुआ, मैं शॉक्ड हो गई कि ये क्या हो रहा है। उन्होंने धमकाना करना शुरू कर दिया। पहले पॉलाइट थी उनकी लैंग्वेज, then फिर रूड होना शुरू हुआ। तो वो उनकी मिसेस दोनों के दोनों। मैंने पापा को कंप्लेन की, पापा ने कहा मैंने तुम्हें कहा था कि ये सही लोग नहीं हैं, फिर भी तुमने नहीं माना। फिर भी उन्होंने कहा कि ठीक है, लीव that, छोड़ दो। मैंने कहा कि गलत तो मैंने नहीं किया है, गलत इन्होंने किया है, तो मैं पुलिस कंप्लेन करूँगी। मैंने पुलिस कंप्लेन की। मैं सबसे पहले एसपी साहब के पास में गई और फोर्टीन टाइम्स गई हूँ मैं,
चालीस बार, चौदह बार, चौदह बार।
नहीं चौदह बार, चौदह बार। तो जितना मैं पढ़ी लिखी थी और जितनी मेरी समझ थी उस टाइम के हिसाब से, तो मुझे पता था कि जो डिस्ट्रिक्ट का हेड होता है वो एसपी होता है और उससे बड़ा कुछ नहीं होता, तो वहाँ जाओ। मैंने नीचे के किसी बंदे को अप्रोच ही नहीं किया, सीधा एसपी साहब को। तो एसपी साहब ने एप्लीकेशन मेरी बात सुनी पाँच मिनट दस मिनट, देन फिर वो सिटी सीईओ को कॉल करते हैं कि मैं एक लड़की भेज रहा हूँ, तो वो शायद रोते हुए आई है और शायद फैमिली के साथ या कहीं कुछ इश्यूज़ है, देख लेना ज़रा। तो वो एप्लीकेशन रिटर्न में लिखवा के हाँ वहाँ भेज दे। Then city CEO साहब एप्लीकेशन लिखवा के एनवलप में डाल के और मुझे कोतवाली भेजते। कोतवाली जाने पे मुझे पता चलता कि आपको थ्रेट मिल रही है या फिर धमका रहे हैं या जो भी कुछ मिसबिहेव हो रहा है उसका एविडेंस चाहिए, तो किसी एक की विटनेस चाहिए। विटनेस कहाँ चाहिए? जहाँ मैं रहती हूँ, जहाँ वो धमकाने आते हैं। ओके, आप बिल्डिंग में रहते हो, बिल्डिंग में कौन किसकी विटनेस देता है? देता है कोई? कोई नहीं देता। उस टाइम मुझे इतना पता नहीं था कि मैं ये कह सकती थी कि आप उनकी मोबाइल लोकेशन निकाल सकते हैं, एटलीस्ट अगर मैंने कंप्लेन की है तो उनको पाबंद कर सकते हैं। लेकिन उस टाइम मुझे ये चीज़ें पता नहीं थी, लेकिन पुलिस वालों को तो पता थी ना, वो उनका जॉब था।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन फिर भी उन्होंने मुझे घुमाया कि ये लेके आओ, वो लेके आओ, कहाँ से लाऊं? मैंने कोशिश की, नहीं हुआ। वो इसलिए नहीं हुआ क्योंकि जो बैंकर था वो मेरे से कहीं ज़्यादा पावरफुल था, उसकी अप्रोच थी, पॉलिटिकल अप्रोच वगैरह थी।
उसके बाद क्या हुआ जब पुलिस से इंसाफ नहीं मिला तो?
आ, फिर
आनंदपाल?
नहीं, मैं मेरी प्रॉपर्टी बेचने के सिलसिले में बलबीर बानूड़ा से मिली थी।
तो उसके साथ में सेटलमेंट नहीं हुआ। Then फिर आनंदपाल सिंह से प्रॉपर्टी रिलेटेड ही मैं मिली थी और उन्होंने कभी मुझसे इलीगल एक्टिविटी ना तो कभी कही ना कभी कुछ करवाई। वहाँ पे एक और प्रिजनर थे शिवदत्त ठाकुर, तो उन्होंने मुझे कहा कि आप मेरी प्लीज़ हेल्प कर दो। मैंने कहा कैसी हेल्प, मैं मुझे तो खुद को हेल्प चाहिए, मैं आपकी क्या हेल्प करूँगी। तो उन्होंने कहा कि कुछ नहीं, आप पढ़े लिखे हो तो एडवोकेट से बात वगैरह करके मेरी बेल करवा दो। उनकी भी सिचुएशन स्थिति कह सकते हो कि बड़ी ख़राब थी। बड़ी ख़राब इसलिए थी क्योंकि आ, उनके पीछे एक एमएलए पड़ी थी भरतपुर की, सॉरी धौलपुर की।
हम्म। हम्म।
तो वो भी प्रॉपर्टी के लिए उनको आ, मरवाना, उनकी फैमिली में ये सब चीज़ें चल रही थी, अंदर करवाना, मतलब लगा हुआ था। तो उन्होंने कहा कि भाई ऐसे ऐसे मैं इस वजह से यहाँ पे आ गया। मैंने उनको पूछा था कि जब आप इतना ये फील कर रहे हो कि बाहर जाना है तो आपने ऐसा किया ही क्यों? तो उन्होंने कहा कि मेरे हालात और मेरी मजबूरी थी। तो जब बताया उन्होंने तो मुझे लगा चलो मेरी कोई हेल्प नहीं कर रहा है, अगर मैं कर सकती हूँ मैं इसकी हेल्प कर दूँ, गलत तो कुछ बोल नहीं रहा है। तो उसने कहा मेरे सिस्टर नहीं है तो आप मेरी हेल्प कर दो। मैंने कहा चलो इसकी हेल्प कर दें, क्या पता मुझे सुकून मिले, मेरी हेल्प नहीं की मैं तो किसी की कर दूँ, कोई मेरी भी करे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बस मैंने उनकी हेल्प की थी लीगली।
पहली बार आपको पुलिस ने कब अरेस्ट किया, कब जेल गई?
पहली बार मुझे अरेस्ट किया था डीडवाना में।
राजस्थान।
हाँ जी, राजस्थान में किया था।
क्या आरोप लगाया?
एलिगेशन था वेपन और लीकर।
वो क्या केस था पूरा बताएंगे? किस कब किस तरह से आप कहाँ थी, कैसे पुलिस आई, क्या था?
आ, पुलिस आई, पुलिस का एलिगेशन ये था कि मैं वेपन के साथ में पकड़ी गई हूँ, स्कॉर्पियो था, तो स्कॉर्पियो ज़रूर मेरे पास था, ना तो मेरे पास में वेपन था और लीकर तो पॉसिबल ही नहीं है।
हम्म।
लीकर इसलिए मुझे बाद में, बहुत बाद में पता चला, लीकर उन्होंने इसलिए रखा था क्योंकि लॉ में ये है कि जो ड्रग्स है या फिर जो भी लीकर ये सब है, अगर आपकी गाड़ी में या किसी की गाड़ी में मिलता है तो उस गाड़ी को आप सीज़ कर सकते हो। गाड़ी सीज़ करनी है तो आपको लीकर, ड्रग्स या कुछ ना कुछ रखना पड़ेगा। आदमी अगर उसमें वांटेड है, बैठा है, तो वो गाड़ी सीज़ नहीं होगी उस टाइम में। तो वो सीज़ करने के चक्कर में उन्होंने ऐसा किया था और उन्होंने वेपन शो किया था और then फिर उसके बाद में मुझे डीडवाना जेल भेजा था।
कितने महीने आप जेल में रहे? अच्छा, और ये आनंदपाल से आपकी मुलाकात कैसे हुई? कितने साल आप ये बताया जाता है कि वो गैंग आप ही ने चलाया इसके बाद?
नहीं नहीं, न तो मैंने कोई गैंग चलाया न उन्होंने कोई गैंग चलाया। ये सिर्फ एक पॉलिटिक्स थी, राजस्थान की पॉलिटिक्स थी। ये अभी आपको पता हो तो जोधपुर कोर्ट ने एक डिसीजन दिया है,
हम्म। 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 आनंदपाल का जो इनकाउंटर था वो, हाँ, क्या था वो इनकाउंटर?
वो फर्जी था।
आप कहाँ थी उस वक्त
उस टाइम में मैं जयपुर जेल में थी, महिला जेल में थी।
जब ये इनकाउंटर हुआ था?
हाँ।
कैसे इनकाउंटर हुआ था, कुछ क्या जानकारी आपको मिली थी?
नहीं, मुझे जितनी भी जानकारी थी वो ऑफ the record ये थी कि उनको पकड़ा गया था और पकड़ने के बाद में कुछ पॉलिटिशियन से बात करवाई गई थी और then फिर उनको गोली मारी गई थी। ये हाँ, ये मेरी जानकारी में रहा है।
अच्छा,
और जो बाकी का पढ़ा न्यूज़पेपर में पढ़ा, जो पुलिस डिपार्टमेंट की स्टोरी है।
तो जब आप जेल में थी उस वक्त, जयपुर जेल में, तो क्या आनंदपाल से कभी कोई बातचीत या कुछ?
नहीं, कभी नहीं, कोई मतलब ही नहीं बनता। जेल के अंदर हूँ तो जेल के अंदर कैसे मुलाकात या बात कैसे हो सकती है? अगर कोई आदमी वांटेड है तो उससे बात या मुलाकात पॉसिबल नहीं है। तो मेरी कभी कोई बात जेल के दौरान कभी नहीं हुई है।
पहले क्या, पहले जब आपकी मुलाकात कब आनंदपाल से हुई थी, क्या बातचीत हुई, वो कैसा था, किस तरह का शख्स,
नहीं, आ, उस ड्यूरेशन में जो मेरी बात हुई है, मैंने आपको बताया कि मैं मिलने गई थी, नॉर्मल जैसे और लोग विजिटर जाते हैं वैसे मिलने गई थी और कुछ भी नहीं। तो उन्होंने कहा था मैं कोशिश करता हूँ अगर आपकी कुछ ये जो प्रॉब्लम है लैंड की सॉल्व कर पाया तो। तो उन्होंने मुझे हाँ प्रॉमिस किया था और लोगों को कहा था कि अगर शॉर्ट आउट होती है तो करवा दो इनकी लैंड शॉर्ट आउट। तो उन्होंने कभी मतलब ये नहीं कहा कि आप ये क्राइम कर दो, वो क्राइम कर दो या ये कर दो, वो कर दो। हाँ, उनकी स्टोरी मुझे पता थी, उन्होंने बताया, क्योंकि उन्होंने मुझसे पूछा भी कि आपके साथ में क्या हुआ, क्यों हुआ। वैसे ही मैंने भी उनसे पूछा कि
क्या बताया था उसने, कुछ थोड़ा बहुत याद हो जो।
वहाँ की नागौर की पॉलिटिक्स बहुत गंदी पॉलिटिक्स रही है। वहाँ पे जिस सोसाइटी से वो आते हैं या जिस कास्ट से वो कह सकते हो आप, तो वहाँ पे उनको डोमिनेट किया गया है हमेशा। शायद अभी भी वहाँ पे थोड़ा बहुत होता है ऐसा।
हम्म।
तो किसी को भी उनकी कास्ट से जो लोग होते थे तो उनको मतलब आप शूज़ नहीं पहन सकते हो, जीन्स नहीं पहन सकते हो, या उनकी बहन बेटियों को कोई भी बदतमीज़ी कर देता था, इस तरीके की चीज़ें थी। तो उन्होंने उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई थी और उन्होंने इलेक्शन भी फ़ाइट किया था। तो उस कास्ट के पर्सन को इलेक्शन फ़ाइट करने देना बहुत बड़ी बात होती थी। और जहाँ तक मुझे पता है कि भाई आप मतलब जीन्स नहीं पहन सकते हो, बहुत सारी चीज़ें और नहीं कर सकते हो, आपकी फैमिली नहीं कर सकती है। तो इस तरीके के रूल्स रेगुलेशन कोई रूल में नहीं थे। वो वहाँ की जो जनरल जैसे कास्ट जाट है या इन लोगों के बनाए हुए रूल थे। तो उनकी कोशिश रहती थी कि डोमिनेट किया जाए इन लोगों को। तो आनंदपाल सिंह ने डोमिनेशन से इनकार किया था कि भाई ना तो मैं खुद डोमिनेट होऊँगा, ना मैं किसी को करूँगा, ना मैं होने दूँगा। तो बस यही लड़ाई थी जो कुछ लोगों को पसंद नहीं आई। कुछ दबंग वहाँ के जाट नेता, कुछ पुलिस वाले, उनका जो मिक्सचर था, उन्होंने उनको अंदर करवाया था, छः या सात उन पे मुकदमे थे, टोटल फर्जी मुकदमे थे। जब वो छः महीने अंदर रह के आए तो वो छः महीने तक बाहर भी नहीं निकले, सिर्फ इस शर्मिंदगी से कि मैं जेल में रह के आया, मैंने कुछ गलत नहीं किया फिर भी मैं जेल में रह के आया। तो उनकी भी कुछ मतलब स्टोरी आप कह सकते हैं कि इसी तरीके की रही है, तो इस वजह से वो भी, उन पे भी एलिगेशन थे।
जयपुर आप किस लिए जेल में थी? यही आर्म्स और लिकर या दूसरा किस?
नहीं आ, मुझे जयपुर जेल सेंड कर दिया गया था, ट्रांसफ़र कर दिया गया था। वो इसलिए किया गया था क्योंकि मैंने कुछ शिकायत कर दी थी ऑफिसर्स की। जैसे रूल में है कि जो महिला वार्ड है उसमें कोई जेंट्स एंटर नहीं कर सकता है, घुस नहीं सकता है, वहाँ के जो टॉयलेट्स हैं वो कवर्ड होंगे, तो इस तरीके की चीज़ें थी न। मैंने वहाँ जाके ऑब्जेक्शन किया था कि जो टॉयलेट्स हैं, बाथरूम है, वो ओपन क्यों हैं। तो बस वो एलिगेशन मैंने लगाए थे और मैंने डिपार्टमेंट को ये कहा था कि मुझे एफआईआर दर्ज करवानी है। उस टाइम में स्मृति ईरानी का वो एक एक इंसिडेंट हुआ था, ट्रायल रूम में कैमरा वगैरह ऐसा कुछ ये था, तो मैंने कहा था कि हम एक्यूज्ड हैं और भले ही हम लोग एक्यूज़ ना सही, हम लोग कल्प्रिट भी होते तो भी हमारा जो कानून है ये आपको अलाउ नहीं करता कि एक जेंट्स ऊपर जाएगा और भले ही वो कैमरे या फिर कुछ भी लगाने के बहाने से जाएगा।
हम्म हम्म।
अगर वार्ड में जेंट्स ऊपर घुसता है तो पहले जो महिला कांस्टेबल है उसको आप इन्फॉर्म करोगे, देन जितनी भी लेडीज़ प्रिजनर होती हैं वो अपने अपने वार्ड में जाती हैं, देन फिर आप आप किसी को जेंट्स को एंटर करवा सकते हो और आपके साथ में लेडीज़ कांस्टेबल ज़रूर रहेगी, जो कि उन्होंने रूल ब्रेक किया था। मैंने ऐतराज़ किया। मैं वहाँ पे इसलिए थी क्योंकि मैंने रूल ब्रेक किए थे, कानून तोड़ा था, तो फिर वो कानून कैसे तोड़ सकते थे। तो मैंने कहा ये तो आप पे भी लागू होता है, तो मैं भी एफआईआर दर्ज करवाऊँगी। हमें थोड़ी पता है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ऊपर कैमरे भी हो सकते हैं, हम लोग वॉशरूम में भी गए हैं। तो बस इस वजह से उन्होंने ट्रांसफ़र किया था मुझे कि महिला जेल है, वहाँ पे डोमिनेट करके रखेंगे इसको, दबा के डरा के रखेंगे तो शायद ये डरेगी दबेगी तो हमारा तो पीछा छूटेगा।
अच्छा, एक सिंडिकेट बना हुआ है, अनुराधा चौधरी, संदीप उर्फ काला जठेड़ी, लॉरेंस बिश्नोई, गोल्डी बरार, ये सभी एक साथ हैं। दूसरा जो सिंडिकेट है उसमें नीरज बवानिया और बम्बीहा गैंग, ये सब है। तो ये आपका संदीप और लॉरेंस बिश्नोई, ये सबका एक गठजोड़ है, गैंग है जो ऑपरेट कर।
नहीं नहीं, मैं आपको पहले भी कह चुकी हूँ, मेरा किसी के साथ कोई गठजोड़ नहीं है। संदीप मेरे हस्बैंड हैं और इसके अलावा कोई भी गठजोड़ नहीं है। लॉरेंस को लॉरेंस को मैं कभी मिली भी नहीं हूँ और उन लोगों से मेरा कोई भी ताल्लुकात नहीं है।
संदीप हम्म। संदीप का?
ये बात तो संदीप बताएंगे ना।
संदीप लॉरेंस बिश्नोई के
आप मेरे से आ, सवाल पूछ रहे हैं तो मैं अपने पार्ट का जवाब दूंगी ना, या जितना मेरे को पता है इस बारे में कभी कोई बात नहीं हुई।
हम्म। हस्बैंड से बात नहीं हुई कि लॉरेंस बिश्नोई दोस्त है?
देखिए, बहुत सारे आ, मतलब मीडिया पर्सन्स या मीडिया हाउस बहुत कुछ मेरे लिए भी छापते हैं। मैंने बहुत बार कहा है कि आ, मुझे हर बार ऐतराज़ रहा है।
जी। हम्म। हम्म।
मेरी मदर के लिए कहते हैं मर गई, ज़िंदा है वो। और ये कहते हैं कि मैं आनंदपाल सिंह की प्रेमिका थी। किसने कह दिया? अभी कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो देखा था, एक पता नहीं यूट्यूब चैनल है, एक वाहियात लेडी, ऑनेस्टली वाहियात इसलिए कहूँगी मैं, मैं उन पे जल्दी ही केस कर रही हूँ।
हम्म।
मेरे जो एडवोकेट्स हैं, लीगल एडवाइज़र हैं, वो नोटिस वगैरह रेडी कर रहे हैं, समन करेंगे हम उनको।
हम्म।
उन्होंने ये कहा है कि अनुराधा चौधरी आनंदपाल सिंह की प्रेमिका उनके साथ में वहाँ मालासर गांव में रही थी। कोई भी ये हिस्ट्री निकाल के ला दे कि मैं आनंदपाल सिंह के साथ कभी रही, या फिर जब आनंदपाल सिंह फ्री थे तब मैं फ्री थी, जब वो जेल में थे तब मैं बाहर थी, और जब मैं जेल में थी तब वो बाहर थे, तो ये कैसे पॉसिबल है? तो इस तरीके के एलिगेशन या इस तरीके की नॉनसेंस टॉक अक्सर मीडिया या फिर यूँ मीडिया ना भी कहें तो यूट्यूब जैसे लोग कर सकते हैं, की है, कर रहे हैं, तो हम उनके बारे में ज़्यादा सोचते नहीं हैं ना, एक दूसरे से सवाल, कोई मतलब ही नहीं इन चीज़ों का जो यूजलेस है, बेसलेस है।
हम्म। चलिए ठीक है, आपसे एनआईए ने पूछताछ की थी
जी की
आतंकी गतिविधियों या टेरर जो गैंगस्टर है उसको लेकर कब पूछताछ की थी, कितने घंटे पूछताछ की थी, आपके घर टीम आई थी सोनीपत जठेड़ी गांव में, उसके बारे में बताइए।
हम्म। एनआईए का जो शेड्यूल था रेड का, शायद चालीस पचास जगह, तो उन्होंने वहाँ भी रेड की थी जठेड़ी।
हम्म।
Then मुझे यहाँ पे द्वारका फ्लैट था रेंट पे, तो वहाँ भी रेड की थी उन्होंने, तो कुछ था ही नहीं, तो फिर मिलेगा कहाँ से ये बताइए, कुछ होना भी तो चाहिए ना। लेकिन उनकी रूटीन इंक्वायरी थी और फिर then उन्होंने मेरे को दो या चार दिन बाद बुलाया था, एक या दो बार बुलाया है। तो उन्होंने जो भी उनकी क्वेरीज थी उनके सामने आई, जो रूमर रहे हैं, जैसे कि अभी आपने कहा कि इन लोगों के साथ में जो बाकी का सिंडिकेट है इसमें पंजाब में या फिर बाकी की जगह, उनसे मैं कनेक्टेड हूँ या नहीं, कोई मतलब नहीं है।
हम्म।
मैंने उस टाइम भी उनको यही बताया था। उन्होंने इंक्वायरी की, उन्हें लगता तो मुझे अंदर करते, या अभी भी लगेगा तो अंदर करेंगे।
तो उन्होंने इंक्वायरी की थी, जो उनके क्वेरीज थे, जो क्वेश्चन थे, जो क्यूरियोसिटी थी या जो उन्होंने मीडिया से या कहीं से भी सुना था, तो उन्होंने सारा इंक्वायरी किया था।
एनआईए ने आपको बुलाया, कितने ऑफिसर बैठे थे और क्या-क्या सवाल पूछा था?
हम्म हम्म।
कुछ अगर आपको याद हो बताइए, क्या-क्या सवाल स्पेसिफिक? क्या सिद्धू मूसेवाला को लेकर क्वेश्चन था?
आ, ती, तीन चार लोग थे।
हम्म।
और यही कि हमने सुना है कि पैसा इन्वेस्ट आप आ, मतलब जो ब्लैक मनी है वो मेरे भाई के उसमें इन्वेस्ट होता है। मैंने कहा कोई इशू नहीं है, आप इंक्वायरी कीजिए, मेरे भाई के पास में ऐसा कुछ बिज़नेस नहीं है जैसा कि आप बता रहे हैं।
ठीक। ठीक।
और उन्होंने बाकी की जैसे गैंग से रिलेटेड या फिर संदीप से रिलेटेड कि संदीप के ब्लैक मनी या ब्लैक जो कारनामे हैं या काले धंधे या, मैंने कहा ऐसा कुछ नहीं है, मेरी जानकारी में तो नहीं है और मुझे यकीन है है भी नहीं।
हम्म। और किन किन गैंग्स के बारे में पूछा?
ऑपोजिट गैंग्स के बारे में, जैसे Neeraj Bawana या कौशल चौधरी, लेकिन उनसे मेरा क्या मतलब, क्या वास्ता।
जैसे क्या? हम्म।
तो
आपका आपके गैंग के लोगों से वास्ता है बस।
नहीं नहीं, मेरा सिर्फ मेरे हस्बैंड संदीप से वास्ता है, that's it.
Sidhu Moosewala के मर्डर में आपका नाम आया था, आपसे पूछताछ हुई थी?
कब नहीं आता है, लेकिन लेता कौन है आप ये देखिए ना, मीडिया। पुलिस डिपार्टमेंट में से किसी ने भी ये कहा कि भाई मेरा कोई रोल था, कोई मतलब ही नहीं था, क्योंकि उस टाइम में संदीप रिमांड पे थे लोधी सेल मकोका।
अच्छा, हम्म।
तो उनकी जो कोर्ट में पेशी वगैरह होती थी या मेडिकल वगैरह लगवाना करवाना, तो मैं उस टाइम में कोर्ट के चक्कर काटती थी जब मुझे ये पता लगा। तो आप बताइए कि अगर मेरा नाम या मैं शामिल या कहीं कुछ होती तो क्या कोई मेरे को कोई भी पुलिस डिपार्टमेंट का या सेल का कोई छोड़ता मेरे को? कोई भी नहीं छोड़ता। मुझे नहीं लगता कि पुलिस डिपार्टमेंट, मैं एक औरत हूँ तो वो पिघलेगा कि भाई छोड़ दो इस बार, तो ऐसा नहीं होगा, कोई भी नहीं छोड़ेगा, किसी भी स्टेट का नहीं छोड़ेगा। तो उन्होंने इंक्वायरी की होगी नो डाउट, लेकिन ऐसा कुछ था नहीं, तो फिर मुझे परेशान नहीं किया गया।
एक ये राजू ठेहट का मर्डर हुआ था राजस्थान में, वो राजू ठेहट से आपकी क्या दुश्मनी थी और आपका उसमें नाम चला था?
हम्म। नाम तो सिद्धू मूसेवाले में भी जहाँ होता है तो कहीं नहीं कहीं वो स्पाइसी तड़के के लिए मीडिया अक्सर।
हम्म। हम्म। तो अमीर ने आप ही का नाम क्यों चलता है? इतनी बड़ी आबादी है, अनुराधा चौधरी Lady Don का ही नाम क्यों चलता है?
हाँ नहीं आ, इस, आ, हाँ हाँ अभी वो एक एक और Lady Don के नाम से मैंने शायद सुना है, पढ़ा है, पूजा नाम से, अभी बर्गर किंग पे जो मर्डर हुआ है।
कुछ तो रहा हो, कुछ तो कनेक्टिविटी है। हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ, मैं तो कहती हूँ उनको प्रमोट कीजिए, मुझे डिमोट कीजिए, डिमोशन चाहिए।
हम्म। नहीं, आप सीनियर हैं, आप सीनियर हैं।
नहीं नहीं नहीं, मैं रिजाइन कर चुकी हूँ बहुत पहले, तो आप उनको प्रमोट कीजिए, किसी और को प्रमोट कीजिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा। राजू ठेहट का मामला।
राजू ठेठ के साथ में दुश्मनी देखिए, राइवल रहे हैं आनंदपाल सिंह के, और मेरा उसमें कोई मतलब नहीं रहा है। लेकिन इस बात से मैंने कभी इनकार नहीं कहा किया और ना मैंने ऐसा कहा कि भाई उनके साथ कोई दुश्मनी या कोई चीज़ ऐसा नहीं था। था, बिल्कुल था।
दुश्मनी थी।
हाँ, लेकिन ये बात भी मैंने कही है कि अगर वो वार करेगा तो अपना बचाव तो मैं हर हालत में करूँगी, बाकी मुझे कोई मतलब नहीं है। दोस्त नहीं हो सकता है, शुभ चिंतक नहीं हो सकता है, कभी नहीं होगा। और ठीक है, आनंदपाल सिंह के साथ में थी उसकी राइवलरी, तो हम उनके सपोर्टर थे, तो ऐसा नहीं हो सकता ना कि जिसकी दुश्मनी उनके साथ में हो हम उनको भाईचारा या फिर कुछ और चीज़ें कहें, तो ऐसा तो नहीं था। तो ठीक है, उनके दुश्मन थे तो हमारे भी थे। हम ये मान के चलते थे कि भाई हमें भी हार्म कर सकता है तो हमें केयरफुल रहना है, बस इतनी सी चीज़। लेकिन डिपार्टमेंट मेरी कनेक्टिविटी में रहा है, अभी भी है और पहले भी था। तो अगर ऐसा कुछ इशू होता है तो मैं पहले डिपार्टमेंट के पास में फिर से जाऊंगी, और फिर अगर डिपार्टमेंट कुछ नहीं करता है तो देखिए, वो मैंने हमेशा कहा है कि चूड़ियाँ तो अभी भी नहीं पहनी है।
बड़ी बात कह रही हैं आप, चूड़ियाँ अभी तो चूड़ियाँ अभी नहीं पहनी, इसी वजह से तो बार बार नाम आता है जो आप बोल रही हैं कि कोई भी हम्म।
हाँ बिल्कुल। नहीं तो क्यों नहीं, मैं ये थोड़ी कह रही हूँ कि मैं किसी को मार दूंगी, कुछ कर दूंगी। मैंने हमेशा कहा है मैं अपना, अपनी फैमिली और अपने फ्रेंड्स का बचाव ज़रूर करूँगी।
ये आपने बहुत इम्पोर्टेंट
अटैक करूँगी ये मैंने कभी नहीं कहा है, डिफेंस ज़रूर करूँगी।
अगर लेकिन किसी ने अटैक किया तो उसका जवाब देंगे।
नहीं, सबसे पहले पुलिस डिपार्टमेंट को कांटेक्ट करूँगी। अगर वहाँ से मुझे हेल्प नहीं मिलती है तो फिर देखिए, मैं इंसान हूँ तो मानव धर्म ये है कि मैं अपनी रक्षा स्वयं करूँ, अगर ऐसा होता है तो। लेकिन मुझे उम्मीद है कि ऐसा होगा नहीं।
आ, नहीं, आप क्यों, आपके मैं घर विजिट किया, चौदह पंद्रह सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, पूरी प्रॉपर सिक्योरिटी।
हम्म।
अभी भी थ्रेट होता है आपको? सिक्योरिटी थ्रेट है
हाँ बिल्कुल होता है।
किससे है?
ये डिपार्टमेंट कहता है कि आपको ऐसा लगता है कि कोई आपको नहीं मार सकता या क्यों मारेगा, लेकिन किसी के दिमाग का आप थोड़ी कह सकते हो, किसी को पब्लिसिटी चाहिए, कुछ और चीज़ चाहिए, या जैसे आप किसी को दुश्मन मानते हो, बस इतना मानते हो कि दुश्मन है, हार्म कर सकता है तो सावधान रहना है। तो कोई ये भी मान सकता है कि आप दुश्मन हो तो आपको मारना है या आपकी फैमिली को मारना है, संदीप की वजह से या मेरी वजह से। तो इस वजह से केयरफुल रहते हैं और जो डिपार्टमेंट कहता है तो थोड़ा सा ध्यान रखते हैं।
शादी में चारों तरफ पुलिस वाले, स्नाइपर्स लगे हुए हैं, मतलब इतनी पुलिस तो मैंने देखी नहीं।
स्नाइपर मैंने नहीं देखे ऑनेस्टली, क्योंकि
मैंने देखे थे बिल्डिंगों पर, इतनी पुलिस तो मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखी किसी शादी में।
इसलिए नहीं देखे क्योंकि आ, मेरा जो ध्यान था पूरा का पूरा शादी और मंत्र और वहीं टाइमिंग पे था, क्योंकि पंडित जी ने कहा था बारह बजे से पहले फेरे होने, तो बस, या मेरी फैमिली पे, तो मुझे नज़र नहीं आई ये।
तो एक शादी के लिए क्या दो तीन घंटे की पेरोल मिली थी?
छः घंटे की।
छः घंटे की पेरोल मिली थी।
जी।
हनीमून का तो कोई सवाल उठता नहीं है।
नहीं,
उसके बाद शादी के बाद तो जेल चले,
गृह प्रवेश भी नहीं करने दिया।
क्यों नहीं करने दिया?
हाँ, सोनीपत का जो एस टी नहीं, एस टी एफ नहीं है, सोनीपत पुलिस डिपार्टमेंट उनको मुझे ऐसा लगता है कि संदीप का वहाँ आना पसंद नहीं आता है, तो इस वजह से उन्होंने ऑब्जेक्शन किया था।
कभी ऐसा नहीं लगता चारों हर हर वक्त इनसिक्योरिटी, चारों तरफ सीसीटीवी कैमरे, हमेशा मतलब जान का खतरा, ये कभी लगता है जैसे कि किसी को स्कूल छोड़ने जाना हो, मार्केट जाना हो, एक ऐसी लाइफ?
देखिए अरविंद भाई, जब आनी है ना मौत तो आनी है, तो ठीक है आप केयरफुल रहो। अब हम ये ट्राई नहीं कर सकते ना कि मेरी डेथ आज ही होनी है क्या, ये ट्राई करने के लिए मैं कुएं में जंप मारूं, वो नहीं कर सकते ना, और ट्रक के सामने नहीं जा सकते। बाकी ठीक है, जिस दिन आनी है आ जाएगी।
ये 2006 में मैं पढ़ रहा था, 2006 में कोई जीवन राम गोदारा हत्याकांड हुआ था के, के मुख्य गवाह प्रमोद चौधरी के भाई इंद्रचंद का अपहरण 2014 में हुआ था।
गोदारा। हम्म।
इस मामले में आपका नाम, ये क्या था भाई? इसमें भी आपका नाम आया था, पुराना मामला ही सही, ये तो आप बताएंगे सर।
हाँ, काफ़ी पुराना मामला है।
क्या था?
ये अभी अंडर ट्रायल है, तो इस बारे में बोलना सही नहीं है।
हत्याकांड का क्या था?
हत्या नहीं नहीं, मैं किडनैपिंग, मैंने विटनेस को किडनैप किया था, ऐसा एलिगेशन था, हाँ जी।
आरोप आप पे लगा क्या था? हम ये जानना चाहते हैं। आरोप लगा ऐसा। गोल्डी बरार, लॉरेंस बिश्नोई से आपकी कोई मुलाकात हुई? फोन पर कोई बातचीत हुई?
नहीं जी,
मैंने सुना कि लॉरेंस बिश्नोई आपको बहन मानता है।
मुझे तो पता नहीं।
अच्छा, ये जो छोटे छोटे
चलो कम से कम दुश्मन तो नहीं मानता है, बहन माने या न माने, अदरवाइज नंबर और बढ़ते हैं ना।
और कितने दुश्मन होंगे आपके और संदीप के अगर गिनतियों में गिने तो?
मैंने कभी गिनती नहीं की है, जो हैं हैं या जिनको लगता है हम दुश्मन हैं हैं।
ये जो अभी हाल फिलहाल में खासतौर से हरियाणा की तरफ अगर देखें, मतलब गैंग्स, छोटे छोटे गैंग वॉर हो रहा है। अभी बीते दिनों आ, एक ढाबा था, आप चूंकि अब राजस्थान से निकलकर हरियाणा की तरफ रह रही हैं, क्या वजह मानती है कि मतलब बहुत ज़्यादा गैंग वॉर चल रही है, इसके पीछे वजह क्या मानती हैं?
हम्म हम्म।
क्या आपको अब आपने समझा हो क्या?
जितना मैंने अ, संदीप से समझा है या जितनी उनकी मेंटलिटी मैंने स्टडी की है, तो यहाँ पे बच्चे बच्चे को शौक़ है मतलब वेपन के साथ में रील बनाने का, या फिर ड्रग्स है, या फिर शोबाजी करने का।
हम्म।
हमारे यहाँ पे हमारे पास पैसा ना हो लेकिन हम पैसा बोरो करके उधार लेके चेन पहनेंगे। हमारे पास वेपन ना हो लेकिन हम किसी से लेके उसकी रील बनाएंगे, हम दिखाएंगे। तो इस तरीके की चीज़ें बच्चों को बच्चों को मोटिवेट करती है ये सब चीज़ें करने के लिए। फिर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो उसका फ़ायदा उठाते हैं। बच्चों को समझ में नहीं आता है कि ये चीज़ें जो वो कर रहे हैं ना वो गलत है। उनको लगता है कि जो पुलिस कस्टडी में हम लोग आते हैं, जब जैसे मैं जेल में थी या संदीप आते हैं तो बहुत अच्छी चीज़ है, अरे वाह मीडिया अटेंशन ये वो। उनको ये उन वो जो एक पर्दा है उसके पीछे का सच नहीं पता है ना कि आप मतलब सुबह कितने बजे खुलते हो एक छोटे रूम से, कितना घंटे आपको उसमें बिताना पड़ता है, then फिर दोपहर में कितने घंटे आप बाहर रहोगे, घूमोगे, धूप देखोगे या नहीं देखोगे, सर्दी में गर्म पानी पीने के लिए भी मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये सब चीज़ें उन्हें बेचारों को नहीं पता है। उन्हें तो बस दिखता है कि हाँ ऐश है, गाड़ी है, ये है, वो है।
आपको पता है वो।
हाँ बिल्कुल, मुझे भी पता है, संदीप को भी पता है। इसलिए संदीप ने हमेशा, अब मीडिया या बाकी के लोग कोई भी एलिगेशन लगाएं, जैसे एनआईए ने मेरे से क्वेश्चन किया था कि भाई ये टेररिस्ट एक्टिविटी, मैंने तब भी कहा था, अब भी कह रही हूँ, संदीप का कभी भी किसी भी टेररिस्ट एक्टिविटी में कभी कोई रोल ना तो था, ना है, ना कभी होगा, कभी भी नहीं था।
आप कितने साल जेल में रही? कितने कितने साल आपकी लाइफ जेल में रहे?
अलग अलग ड्यूरेशन में मैं करीब सात से आठ साल रही हूँ।
मेरे आखिरी दो सवाल हैं कि बहुत हैरानी हुई थी जब आप राजस्थान के रहने वाली हैं और अचानक आप सीन से गायब रहीं और अचानक से आपकी एंट्री होती है दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल के ऑफिस में संदीप जठेड़ी के साथ, सात लाख का इनाम था उसके ऊपर जहाँ तक मेरी याद है, उसके साथ आप नज़र आती हैं, तो ये कहाँ से अचानक से एक गैंगस्टर और एक लेडी डॉन का मिलन हुआ?
हम्म। हम्म। नहीं तो नहीं तो आप मुझे बताइए, ये क्या बात पसंद नहीं आई लोगों को या किसी को?
नहीं पसंद किया आपने तो शादी करी ली, अब तो लोगों को पसंद आए ना।
हाँ, अब चाहे पसंद आए या नहीं, मुझे पता है बहुत सारे लोगों को, डिपार्टमेंट को भी इस चीज़ से ऑब्जेक्शन है या पसंद नहीं आई, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना मुझे फ़र्क पड़ता ना संदीप को फ़र्क पड़ता।
हम्म।
तो ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि एक केस में, एक मैटर में मैं वांटेड इस वजह से थी क्योंकि उस ड्यूरेशन में कुछ पुलिस वाले थे जिन्होंने मेरे पे फॉल्स एफआईआर की थी। तो थोड़ा टाइम दूर रह के जो एक्यूज़ था इसमें उसकी बेल हो जाए और मैंने अपनी इंटरिम बेल लगाई थी, तो इसलिए मैं थोड़ा टाइम दूर थी। और उसी ड्यूरेशन में संदीप अपनी जान बचाने के लिए, जो उन पे एलिगेशन है कि वो फ़रार हुए थे, तो यहाँ शायद आपको ध्यान हो तो ऐसी हिस्ट्री भी रही है कि पुलिस वालों ने फ़र्जी एनकाउंटर भी किए हैं, राजस्थान में भी हुए, जो कि ताज़ा आपने देखा होगा एग्जाम्पल अभी कोर्ट ने दिया है, वैसे यहाँ पे भी हुआ है। तो संदीप अपनी जान बचाने के लिए भागे थे,
या ये कहीं इनकाउंटर के डर से भाग रहा था?
जान बचाने के लिए, जी बिल्कुल, कि पुलिस वाले उनका, उनके पास में न्यूज़ थी, जो पुलिस वाले खुद आए थे जो उनकी ड्यूटी में थे, उनमें से कुछ ने उनको बताया था ये सब चीज़ें कि इस तरीके की चीज़ होने वाली है। तो उन्होंने अपनी जान बचाने के लिए जो किया था, अपनी जान बचाने के लिए किया था। तो उस ड्यूरेशन वो भी आ, मतलब प्रॉपर ये देख रहे थे कि कहाँ किस जगह पेश हुआ जाए कोर्ट के अंदर, और उसी ड्यूरेशन में मेरे से मिले थे।
तो अब दोनों फरार चल रहे थे।
हाँ, हम और ये तो स्पेशल सेल बताएगी।
कैसे पकड़ में आए?
दैया साहब बताएंगे, विक्रम दैया जो स्पेशल सेल में उस टाइम इंस्पेक्टर थे, या फिर संदीप डाबास जी जो अभी जनकपुरी में हैं। ये तो
डर नहीं लगा कि जिस जो एक सात साल का इनामी है, अगर उसका इनकाउंटर हो गया, आपको डर नहीं लगा कि उसके साथ रहना?
मैंने आपको शायद बताया होगा, आप भूल गए होंगे। मैंने कहा कि हम लोग शादी कर चुके थे, वो मेरे हस्बैंड थे, और डर किस चीज़ का, जब उनका होना तो मैं, मेरे को भी तो साथ ही जाना था।
चलिए आखिरी दो छोटे सवाल, छोटे में जवाब दीजिएगा। एक तो ये कि सब ये मानते हैं जो आप बोलते हैं कि बार बार मीडिया में नाम आ जाता है, आप पढ़ी लिखी हैं, ब्रेन माना जाता है आपको उस गैंग का, जैसे संदीप का बहुत बड़ा नेटवर्क है कि सब पीछे से दिमाग आप चलाती हैं।
हम्म। नहीं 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 नहीं, हाँ मैंने भी सुना है, लेकिन देखिए ये एलिगेशन है। मैं सिर्फ और सिर्फ अपनी फैमिली को हैंडल कर रही हूँ, मैं उन चीज़ों को हैंडल कर लूँ इतना ही काफ़ी है। मेरी कोई भी दिलचस्पी नहीं है कि मैं किसी तरीके का कुछ भी रन करूँ, बिल्कुल नहीं है। और रही बात ब्रेन की, तो संदीप कोई सिंडिकेट या फिर कोई गैंग रन नहीं कर रहे हैं, उन पे भी एलिगेशन अंदर जाने के बाद में और ज़्यादा लग गए हैं, बस इतनी सी बात है। जिस तरह के एलिगेशन लगाए जा रहे हैं वो एक कह सकते हो कि मतलब जो पुलिस डिपार्टमेंट है उसमें एक रूटीन वाली चीज़ें होती हैं कि हाँ ठीक है, ए, चलो ये भी इस पे डाल दो, ये केस खुल नहीं रहा है या फिर ठीक है कुछ मिल नहीं रहा, चलो उसको भी इन्वॉल्व कर लो। तो बस इस तरीके की चीज़ें रही हैं। संदीप का कोई मतलब नहीं है क्राइम से।
नहीं, अब ऐसे थोड़े नहीं कोई एलिगेशन किसी पे लगा दे, ये ठीक है आप बचाव कर।
आपको पता नहीं, बचाओ क्यों, बचाओ तो बिल्कुल करूँगी, क्यों नहीं करूँगी, मेरे हस्बैंड हैं। और सबसे बड़ी चीज़ नहीं, सबसे बड़ी चीज़ एलिगेशन है, एलिगेशन है, एलिगेशन तो अमित शाह जी पे भी लगे हैं, तो उनको तो किसी ने सवाल नहीं किया।
अच्छा, इसी बचाव हम्म हम्म नहीं, लोगों ने सवाल किया है, ऐसा नहीं है।
न, नहीं नहीं नहीं,
खैर मैं ये बोल रहा हूँ कि अब जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि नहीं, बिल्कुल मैं किसी नहीं, मैं मैं किसी से नहीं डरता।
आपको क्या उनसे डर लग रहा है जो आप उसको नहीं नहीं, तो आप उनसे भी सवाल कीजिए, फिर आप पे भी, भी एलिगेशन
नहीं, मैं किसी बहुत सवाल, तब मैं जर्नलिज्म में नहीं था वरना मैं जरूर सवाल करता, सवाल सबसे करता हूँ।
आप कीजिए, अब तो हैं आप।
मैं अब सिर्फ आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आ, जो आजकल जो जैसा आपने बताया बड़ा ग्लैमराइज होता है कि क्या आप युवाओं को मैसेज देंगी, क्योंकि आपने वो झेला है, तो लोग क्या करें और क्या ना करें, मतलब क्राइम सिंडिकेट की तरफ ना जाए।
हम्म।
आप खासतौर से आपसे जैसे लोगों को मैसेज देना चाहिए जो भुगत चुके हैं, जो जेल में डल चुके हैं।
मैं ये कहना चाहूँगी जो ये जो लाइफ इनको अट्रैक्ट करती है वो वैसी नहीं है जैसे उनको दिखती है। वो ये सोचते हैं कि इतना पैसा आ जाता है, किसी को एक धमकी दो, एक फ़ोन उठाया और कि मैं वो बोल रहा हूँ, लोग भाई भाई कहेंगे, भाई साहब कहेंगे, तो ये बेकार बातें हैं। बेकार बातें इसलिए हैं क्योंकि ये सुनने में अच्छी लगती हैं।
किसी दूसरे के साथ हो रही है तो दिखने में अच्छी लगती है। जब आप पे खुद पे बीतेगी, जब आप जेल जाओगे तो आप सुबह छः बजे आपको खोलेंगे और ग्यारह बजे आपको फिर से बंद कर देंगे। Then जैसी भी, जैसा भी खाना मिलता है रूटीन में वो आप उसको खाएंगे। तीन बजे फिर आप खोलेंगे, फिर छः या सात बजे फिर आपको बंद कर देंगे। आपको नहाने के लिए गर्म पानी तो बहुत दूर की बात है, सर्दियों में पीने के लिए भी नहीं मिलेगा। आपको चार पांच जोड़ी कपड़े से ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं। हर चीज़ में रूल्स रेगुलेशन, आपको पेन भी चाहिए, पेंसिल भी चाहिए तो परमिशन चाहिए। आपको अपनी फैमिली से बात भी करनी है, मिलना देखना है, परमिशन चाहिए। तो पैसा अगर आता भी है धमकी या इस तरीके की चीज़ से, तो वो कोई काम का नहीं होता है। फिर किस काम का जब आप अंदर बैठे हो। और जितनी समस्या परेशानी होती है, इसके अलावा और भी ख़तरे होते हैं। अंदर जो इनमेट्स होते हैं, प्रिजनर होते हैं, एक दूसरे पे अटैक कर देते हैं, वहाँ पे भी वसूलियाँ चलती हैं, बहुत कुछ होता है। तो वहाँ से भी आपको अपने आप को बचाना होता है। फिर कोर्ट है और जो एडवोकेट है उनकी फ़ीस है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो अगर आप plus minus is equal to करोगे ना तो माइनस में जाओगे। तो ये चीज़ें दूर से अच्छी लगती हैं। आपको अगर वेपन का या इन चीज़ों का इतना ही शौक़ है तो आप जो कंपटीशन एग्ज़ाम है वो फ़ाइट कीजिए, पुलिस डिपार्टमेंट है, आर्मी है, वो ज्वाइन कीजिए। ये क्या है उठाया, क्योंकि ये इजी वे है, टफ वे तो आप सेलेक्ट कर नहीं सकते हो, तो फिर आप इजी वे में जाते हैं। तो इन चीज़ों से दूर रहें।
अब आप मेन स्ट्रीम में आ रही हैं, सुना आप वकालत भी नहीं, बिल्कुल हाँ आ गई, वकालत भी कर रही हैं, किस लिए?
क्या मैं आ नहीं गई? Thank you. हाँ जी, मेरे केसेस हैं, संदीप की केसेस हैं, तो उसके लिए ज़रूरत तो पड़ेगी ना मुझे। एडवोकेट्स हैं हमारे, काफ़ी ब्रिलियंट हैं, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगी कि मैंने किया भी ऐसा राजस्थान में, अपने कुछ केसेस मैंने खुद फ़ाइट किए हैं, तो मुझे लगता है कि मुझे खुद को करना चाहिए। जितना अच्छा मैं वॉच कर सकती हूँ, जितना अच्छा मैं स्टडी और रीड कर सकती हूँ, क्योंकि हमारे पास में हमारी लाइफ का एक दो या दस केस होंगे, इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन एडवोकेट एक दिन में ट्वेंटी केसेस डील करता है, जिसमें से तीन या चार हमारे होंगे, बाकी के सारे दूसरे। तो डील
या ये भी कह लीजिए आपको क्राइम समझ में आता है इसलिए आप इसको डील कर लेंगी।
कुछ तो समझ में आता है, लेकिन क्राइम कर नहीं रही हूँ। और आप बताइए बुरा क्या है इसमें, बुरा क्या है? अगर मुझे क्राइम समझ में आता है तो इसमें बुरा क्या है? हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव। अगर आप नेगेटिव को पकड़ के बैठे रहेंगे तो आपको नेगेटिव ही मिलना है। मैं तो पॉजिटिव पकड़ रही हूँ ना, और शायद हो सकता है कि मुझे देख के और लोग भी पॉजिटिव पकड़ें।
आप जो मेन स्ट्रीम में आने की बात कहती हो, जिस दुनिया से आप बिलोंग करती हो वहाँ पर मेन स्ट्रीम में आना इतना आसान नहीं है, पॉलिटिक्स में आना आसान है। तो क्या आप पॉलिटिक्स में आने की सोच रही हैं?
कोशिश की जा सकती है, कोशिश तो करूँगी।
कोशिश इसलिए करूँगी क्योंकि जो संदीप का वर्जन है, मुझे अगर रखना है तो मुझे उसके लिए प्लेटफॉर्म चाहिए। और संदीप ने कभी कोई क्राइम नहीं किया, ना उन्होंने कभी क्राइम को प्रमोट किया। जैसे कि संदीप नशा पसंद नहीं करते या फिर नशा जो भी करता है उसको अवॉइड करते हैं या मना करते हैं, तो वो सोचते हैं कि हमारी सोसाइटी में ये नहीं होना चाहिए, तो उसके लिए एक प्लेटफॉर्म चाहिए। तो फ़िलहाल संदीप तो अंदर हैं, तो मुझे लगता है कि शायद पॉलिटिक्स अच्छा प्लेटफॉर्म हो सकता है। तो श्योर तो नहीं कह सकती, लेकिन हो सकता है।
तो पॉलिटिक्स वहाँ भी तो दुश्मनी चलती है।
दुश्मनी तो हर जगह होती है, तो आप किसी चीज़ को छोड़ के तो नहीं भाग सकते ना। तो जैसे मेरे भी दुश्मन हैं, संदीप के भी दुश्मन हैं। मैं ये नहीं कहती हमने बनाए, लोगों ने हमें दुश्मन बनाया है, तो अब दुश्मन तो हैं, चाहे उनके साइड से हो या हमारे साइड से हो। तो हम अपना बचाव कर रहे हैं, तो करेंगे, बचाव भी करेंगे। और जो हमें करना है, जो लोगों को मैसेज देना है कि भाई ये सब बेकार की चीज़ें हैं, आप इधर ना तो अट्रैक्ट हो ना एंटर करो, दूर रहो इन चीज़ों से, तो हम वो भी कोशिश करेंगे। जो हमारी एक लायबिलिटी बनती है सोसाइटी के लिए, जो कि संदीप सोचते हैं। हालांकि जो हरियाणा डिपार्टमेंट है वो संदीप के लिए नेगेटिव सोचता है, उनको लगता है कि संदीप अगर यहाँ पे आते हैं, पेशी पे भी आते हैं तो कुछ ना कुछ उल्टा हो जाएगा, ये हो जाएगा, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। संदीप का कोई मतलब नहीं है, बस संदीप ये सोचते हैं कि कुछ भी जो हमारे साथ हुआ वो दूसरों के साथ ना हो। तो प्लेटफॉर्म, पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म मेरे ख्याल से बेहतर है।
अब मैं एक आखिरी सवाल अपना नोट दूंगा। आप जितना संदीप संदीप कह रही हैं, दिल्ली एनसीआर में पूरा सिंडिकेट चल रहा है, अब टैक्स वालों से वसूली, शराब माफियाओं से वसूली, मतलब सबसे बड़ा मेन पावर, सबसे ज़्यादा शूटर संदीप उर्फ काला जठेड़ी के, ऐसे थोड़ी नहीं सात लाख रुपए का इनाम रखा।
देखिए,
तो ये पहले की बात कर रही हैं, आपकी बात कर रही हैं? आप जिस तरह से बोले इस तरह से तो ऐसा लग रहा है कि बहुत इनोसेंट और ये वो एलिगेशन लगा, कुछ तो हुआ होगा।
मैं अब आप एक बात बताइए, अगर कल को कोई आपके नाम से अरविंद ओझा बोल रहा हूँ और किसी को धमकाना शुरू कर दे, वसूली करना शुरू कर दे, कोई और फायरिंग करवा दे, कुछ करवा दे, कुछ भी हो जाए, तो इसका मतलब क्या आप क्रिमिनल बन जाएंगे? एलिगेशन ही तो आएंगे ना, अंदर ही तो जाएंगे ना, तो आप भी ट्रायल फेस करेंगे ना। संदीप भी सेम वही चीज़ कर रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे हैं। तो जो फैक्ट है मैं वो बता रही हूँ। संदीप का वर्जन, क्योंकि संदीप का कभी इंटरव्यू नहीं हुआ, वो कस्टडी में रहे हैं जब भी मतलब आप लोग मिले हैं, तो उनका वर्जन तो मेरे थ्रू ही बाहर आ सकता है ना। तो ये उनका वर्जन और ये फैक्ट है। तो ठीक है, आज आप इस बात को नहीं मान रहे, कल मानेंगे। जब हमने शादी करने के लिए परमिशन ली थी तब भी डिपार्टमेंट ने सबने कहा था भागेगा भागेगा, कोई एम नहीं भागेगा।
हम कूल थे कि कोई नहीं, टाइम विल टेल.
हाँ, भागेगा और आप लेके भागोगे।
हाँ, ये कहा गया था। तो मैंने कहा कोई इशू नहीं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है लोगों की इस मेंटलिटी से, क्योंकि समय बता देगा कि सच क्या है। तो सेम यही चीज़ संदीप के लिए भी है, सच क्या है, एलिगेशन आते हैं, अगर पुलिस डिपार्टमेंट को कोई और नहीं मिलता तो संदीप क्यों मिलते हैं? जैसे मीडिया को मतलब कोई और नहीं मिलता तो मैं मिलती हूँ फीमेल में, अभी तो और भी ऑप्शंस हैं, तो मैं उम्मीद करूँगी कि और लोगों को भी आप मुझसे कहीं ज़्यादा मौका देंगे।
तो इतने आप यहाँ आई और नया जीवन आप शुरू कर रही हैं, उसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। मेन स्ट्रीम में आइए, लोगों को अच्छा सिखाइए, सोशल वर्क करिए, यही यही हमारी उम्मीद है आपसे। शुक्रिया हम स्टेज पे आने के लिए। आपको ये शो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए।